हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एडगर है मैं एक मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन वेशनमुक्ति तक गया हूं एक एनलपी ट्रेनर और कोश भी हूं काफी सारी मम्मी मेरे पास में आती रहती है मतलब डैड़ी भी आते हैं मम्मी जादा था की बच्चे बहुत परेशान करते घर में बच्चे घर में आएंगे स्कूल की बैक फेक देंगे शू कहीं भी निकाल देंगे ओप्रेच जेंगे ऑफ सवस्कों होगां तो वो कहीं डाल द लेंगे जुए कि फेक देंगे और फिर खानाना चाले आने के बात पाद पर दो उखना पड़ता है वजह लो कि वेड्ला presents. स्कूल जाने के समय सब कुछ जमा करना पड़ेंगा और मम्मी को देना पड़ेगा तो यह परेशानी तो है बच्चों की परेशानी तो बच्चे किसके है मैं बोलतों बच्चा है किसका भी आपका यह बच्चा है जब परेशानी आपको मालूम था तो शादी क्यों किया और आप यह समझ के चलो कि परिशानी है आप इससे दूर नहीं हो सकते उल्टा बार बार आप क्या करते हो बच्चों को यह बोलते हैं कि हमारे जमाने में ऐसा नहीं था हम ऐसा नहीं करते थे हम पढ़ाई टाइम करते थे हम घर में रहते थे हम बहार करें जाते नहीं थे ऐसा उ आपके जमाने में इंटरनेट था आपके जमाने में फेस्बूक था आपके जमाने में कुछ भी नहीं था तो आपको एधी आपके जमाने में टीवी नहीं था तो आपको एधी कुछ टाइम पास करना है तो करना गया था कुछ भी नहीं था फिर आप क्या कर देते एक तो खे पड़ो और ट्राइं मिला तो पड़ो तो हमको क्या और garage के साथ में अजम्ण होना पड़ेगा कि उनको है लिए बता है कि वे तुम्हारा टाइम फिक्स है जी क्यों आपने इस मोचल मेडिया का वापर करने का है इसके उपर नहीं कि उसको टाइम दे दिया उनको अलाउ इसा करते रहे या वहीजिए फुट मम्मी पापा यह इसा करते क्या। दूसरा यह है कि बच्चों को यह मालूम ही नहीं कि पढ़ाई क्यों करना उनको हम क्या करते हैं पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ाई करो पिछे लगते हैं और पढ़ाई कर आसा पिछे लग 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 उसको यह मालूम है कि पढ़ाई क्यों करना सबस्क्किन को थे में इसके सामने कुछा इसका इन सब्सक्राइब करें और का एक्शकिलि मुण पपा को बच्चे नेक पढ़ा करने में को इंट्रेस नहीं दोのは च्किने पढ़ाय कर कि अच्छे मार्फ लड़को यह यौड צ on उसके लिए मतलब मेरी इज़त मेरे आइडेंटिटी मेरा बच्चा उसने इत्ते मारक कमाए इसका मतलब मैंने कमाए तो बच्चों को यह सब सोशल मेडिया से दूर रखता है तो उन से बात करनी पड़ेगी उनको को टाइम देना पड़े गा ममी पपा ने दढ़ी है अपनें अपने काम में और जब उनको समय मेलता है तो भी वाटसेप और फेसबूक में लगे रहते हैं तो बच्चे ने क्यों नी मुझे लगता है कि जब हम कोई होटल में जाते हैं और होटल का बड़ा डाइनिंग हाल है तो मुझे लगता है कि वहां का एक वीडियो शुटिंग कर रहो या वहां के फोटोस निगालो काफी सारे लोग बैठे रहते हैं पच्चों के साथ में कुछ कपल्स है वह खाने के ओ को बहुं आपने-पने फेस्बूक पूपड़ें पूपे तो मुझे कई वहक्त है कि वह तो मुझे कल वेक्ती मिला था हो तो बोल रहा था कि वह हम तो बाटे Moscow सापे बाते करते कर कर पाद करते हैं हौस Minute निग Management को फोटेबेयों में कोने बुल्लिबींश करों मेरे दादी को कोई चोट पहुंच गई या बुखार आया तो मुझे मालूम नहीं होता कि यह वाट्सेप पे नहीं या फेस्बूक पे नहीं को मिख से तो बयुक्त के तopp existed 3 सब्चों कि अच्वाइं तो एक वह रिसपोंसिव इनसान बन सकते अच्छ जो अपने वर ताओं की जिम्मेदारीunde वी तो उनके पीछ에 नहीं लगते इसे मट्सके में लगते हुए उनको एधी डायेक्शन दिया बच्चों को बच्चों के साथ में बातचीत किया उनको समय दिया तो बच्चा अच्छा इंसान बन सकता है लोग किया करते बड़े घर के नोग बहुत पैसा हैं तो बच्चों को हного है देने के बातले उनको पैसा दे तो बच्चों को एक्चुली ऐसा बोला जाता है कि डबल टाइम दो अधह पैसा दो कर दो अ हुआ कि बच्चों को आपका टाइम महत वाइए मैं कि एकई डॉक्टर का लड़का कि वह डॉक्टरक की अपने पिताजी के पास में जाता है कि रहे प्रच की की क्रांड दॉक्टर काफ की बीजी रहते हैं सुबह घर से निकल जाएंगी तो रात तक वह पेशेंटर एपेशन देखेंगे आम आपवे कि बंब सब्सक्राइब करो 2 जोद क्या मुशे जल culpa में अब पैसे जम्मा करके वो डबा खोलता है उसमें से 300 रुपे निकालता है और ये 300 और 200 500 रुपे उसके डैड़ी को देता है वोलते है आपकी फी हो गई आप पेशन को 500 रिलने के बाद में 15-20 मिनिट डेखते हैं अब मुझे आप 15-20 मिनिट का टाइम दो वो डेड़ी की आखे खुल गए कि मैं क्या कर रहा हूं तो पैसा सब कुछ नहीं है बच्चों को टाइम दना पड़ता है सच्चाई के साथ में बच्चों के साथ में बात्चीत करना है सच्चाई के साथ में वहवार करना है जिम्मेदार विक्ति और जिसको आगे क्या करना ह उसके बारे में बात चीत भविश्य क्योंकि बच्चे भविश्य जीत है फ्यूचर जो है भविश्य वो उनका है तो उसके बारे में बात करते हो तो एक अच्छा हमारा देश तैर हो जाएंगा जिसमें हर अग्यक्ति फ्यूचर के बारे में अपना काम काश करेगा काफी घर कि अपके हैं की फिल्डिय में बावासी लाइब्य घो हूं गुनिहां हर उनकी पर में आपके दोस्ट्सटों मैं यह वीडियो है ar गोजय कोनों परीशनियों उनकी परुटियूर श्रमारा देश एक अच्छे इंसान का बहुत प्वार्फूर इंसान का शक्तिशाली देश तैयर हो जाएगा आगे आनुवली पीडि बहुत ही शक्तिशाली रहेगे सो थैंक्यू बेरी मच्छ